दूसेटी इंडिया तो फिर तायारी रखनी चाहिए उनको मेरा परिच्यों तो हो चुका है दस साल हो गए एक बार और मैं हादरपुर्वक नहरुजी को इन दोनों जादा याद करता हूँ क्योंकि हमारे साथियों के अपे इच्छा रहती है अब देखे एक बार नहरुजी ने चिठी लिखी थी और ये चिठी मुख्यमंत्रियों को लिखी थी मैं उसका अनुवाद पढ़ रहा हूँ उन्होंने लिखा था ये देश के प्रदान मंत्री पंडित नहरुजी द्वारा उस समय के देश के मुख्यमंत्रियों को लिखी गई चिठी है ओन रेकॉर्ड है मैं अनुवाद पढ़ता हूँ मैं किसी भी आरक्षन को पसंद नहीं करता और खास कर नौकरी में आरक्षन तो कता ही नहीं मैं ऐसे किसी भी कदम के खिलाब हूँ जो अकुशलता को बढ़ावा दे जो दोयम दर्जे की तरफ ले जाए ये पंडित नहरू ने मुख्यमंत्रियों को लिखी हुई चिट्टी है और तब जाकर के मैं कहता हूँ ये जन्मजात इसके विरोधी है नहरू जी कहते थे नहरू जी कहते थे अगर SC ST OBC को नौकरियों में आरक्षन मिला तो सरकारी काम का स्तर गिर जाएगा और आज जो आंकड़ी गिनाते हैं नहीं कि इतने यहाँ है इतने यहाँ है उसका मूल यहाँ है क्योंकि उस समय उन्होंने रोग दिया था रिकूट्मेंटी मत करो अगर उस समय सरकार में भरती हुई होती और वो प्रमोशन करते करते आगे बढ़ते तो आज यहाँ पर पहुचते सरापती जी ये कोट पढ़ रहा हूँ आप वरिभाई कर सकते हैं मैं पंडित नहरू का कोट पढ़ रहा हूँ प्रमोशन कर देंट आज पर आज यहाँ पर पढ़ रहा हूँ यहाँ पर पहुचते तो पर रहा हूँ आज यहाँ पर पेशचते नहरू जी ने जो कहा वो कॉंग्रेस के लिए हमेशा से पत्थर की लकीर होता है नेरुजे ने कहा मैं पत्थर की लकीर उनके लिए दिखावे के लिए आप कुछ भी कहें लेकिन आपकी सोच ऐसे कई उदाहरों से सिद्ध होती है मैं अन गिलत उदाहर रेख सकता हूँ लेकिन मैं एक उदाहरान जरूर देना चाहता हूँ और वो उदाहरान मैं जम्मू कश्मीर का देना चाहता हूँ कॉंग्रेस ने जम्मू कश्मीर के हसी हस्टी ओबीसी को साथ दसकों तक उनके अधिकारों से बन्चित रखा आर्टिकल 370 370 मैं हम कितनी जिते के उचकी बाद अभी नहीं कर रहा हूँ आर्टिकल 370 को निरस्त किया तब जा करके इतने दसकों के बाद स्टी स्टी ओबीसी को वो अधिकार मिले जो देश के लोगों को बरसों से मिले हुए तो इसको रोक के रखा था जम्मू कश्मीर में Forest Rights Act उनको प्राप्ट नहीं था जम्मू कश्मीर में Prevents of Attrocity Act नहीं था यह हमने 370 हटा कर यह अधिकार उनको दिये हमारे ऐसी समुधाय में भी सबसे पीछे पीडिक को रहा तो हमारा बाल्मी की समाज रहा प्रइबारों को भी साथ साथ दसक के बाद भी जम्मू कश्मीर में रहे लोगों की सेवा करते रहे लेकिन domicile का अधिकार नहीं दिया गया ये है और मैं आज देश को भी अवगत करना चाहता हूँ कि स्थानिय निकायों में local self government में OBC के आरक्षन का विदेग भी कल छे परवरी को लोग सभा में भी पारी हूँ आज ये सभापती की SC, ST, OBC उनको बड़ी भागिदारी नेव में कॉंग्रेस और साथियों को हमेशा परेशानी रही है बाबा साथ के राजनीति को बाबा साथ के विचारों को खत्म करने के लिए कोई कसर उन्होंने छोड़ी नहीं है वक्तब है अबलेबल है चुनाव में क्या क्या बोलागा है वो भी अबलेबल है इतको भारत रत्म भी देने की तयारी नहीं थी वो भी भाज़पा के समर्फन से और सरकार बनी तब बाबा साथ को खत्म कितना ही नहीं सिताराम केशरी अती पिछडी जाती से कॉंग्रेस पार्टिया देख से उठा करके फुटपात पर फैंक दिया गया वो भी सी वो वीडियो अवेलेबल है वो देश ने देखा सिताराम केशरी के साथ क्या हुआ और और अधनियत सभापती जी इनके एक मारदर्शक अमेरिका में बैठे सभापती जी इनके एक मारदर्शक अमेरिका में बैठे जो पिछले चुनाव में हुआ तो हुआ हुआ तो हुआ के लिए फेमस हो गए थे और कॉंग्रेस ये इस परिवार के काफी करीबी है हुआ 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 ज्य कहा एक जी करनाव टू दόज हुआ झाल झाल